The great Sardari Lal साहब के बारे में झंग के अंदर चर्चे हो रहे हैं। झंग का हर व्यूवर सरदारी लाल साहब के बारे में कुछ ना कुछ बात कह रहा है, नंबर मांग रहा है, मेल आईडी मांग रहा है, और फिर वो कहीं ना कहीं मुझे एक मैसेज भेज बैठते हैं। अभी एक मैसेज आया है असद साहब का, जो कह रहे हैं कि राम राम केशु भाई, मैं वारिस बलोच, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैंने आपकी वीडियो जनाब सरदारी लाल सहगल साहब की देखी और उनका जुनून और जज्बा भी देखा कि उनको अपनी जन्मभूमि से कितना प्यार है। सुन रहे हैं सरदारी लाल साहब? और सहगल साहब की अपनी जन्मभूमि से इंतहा चाहत देखकर हमारी आंखों से आंसू आ गए। काश ये दो मुल्कों का बंटवारा ना होता और सहगल साहब कभी अपना वतन झंग सदर छोड़कर कभी ना जाते। सहगल साहब की बातें दिल को बहुत अच्छी लगी। इतने अरसे के बाद भी सहगल साहब की ज़बान पूरी जंगवी है। सहगल साहब को क्या कहिएगा, जब भी आपको इनविटेशन झंग आने का चाहिए मुझे ज़रूर बताएं। सहगल साहब को शायद अब जाने की ज़रूरत नहीं है, मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं भेज दूंगा, यानी कि इनविटेशन ये आपको भेज देंगे। सहगल साहब खुदा आपको लंबी उम्र दराज करे, आमीन। मोहल्ला शेख लाहौरी अब भी मौजूद है। हमारे घर हमारा घर मोहल्ला शेख में ही है। आ, हमारा घर मोहल्ला बाग वाला में है। कित खिटियाँ वाला बाज़ार के साथ मोहल्ला सुल्तान वाला है और इसके साथ मोहल्ला बाग वाला है। केशु भाई आप बहुत अजीम काम कर रहे हैं, भगवान आप पर हमेशा अपना करम करे, आमीन। और इन्होंने फिर आगे अपना मोबाइल नंबर दिया है और मेल तो मुझे ये आई हुई है। और अब बात करते हैं सरदारी लाल साहब की दिलदारी की, जुनून की और ख़ूबसूरती की, जज्बे की।
सरदारी लाल सहगल से जब मेरी पहली बार बातचीत हुई थी ना, तो मुझे नहीं लगा था कि इनकी स्टोरी कुछ ऐसी होगी। बस इतना पता था कि इनके परिवार से जब मुझे बुलावा आया था, जब इनके बेटे ने मुझे कहा था कि आप बात करें, तो ये मेरे लिए वैसी ही कहानी होगी जैसी मैंने बाकी कहानी की है। और नहीं पता था कि ये झंग का दीवाना इस कदर जज्बाती होगा, दीवाना होगा। और इस दीवाने के जुनून का पूरा झंग अब ख़ुद दीवाना हो चुका है। कितने सारे ऐसे लोग हैं जो रोज़ाना मैसेजेस करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये मैसेजेस करने वाले लोग एक बार अगर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स पे चले जाएं तो उन्हें सरदारी लाल सहगल से बात करने का मौका मिल जाएगा। सरदारी लाल सहगल एक ऐसा शख्स, एक ऐसे बुज़ुर्गवार हैं जिन्हें मैं बुज़ुर्ग तो खैर मैं कह ही नहीं सकता और मुझे कहना भी नहीं चाहिए क्योंकि वो भी अभी भी जवान हैं। तो सरदारी लाल सहगल एक ऐसे इकलौते मेरे आ, दोस्त हैं जिनका इंटरव्यू जनरली मैंने किया था, जैसे सबके करता हूँ, लेकिन ये ऐसे क्रिएटिव और एक्टिव दोस्त हैं जो यूट्यूब के अपने वीडियो पर आने वाले हर उस कमेंट का जवाब देते हैं जो उनसे कुछ तफसील से बात करता है, डिटेल में बात करता है और कुछ ऐसी जानकारी देता या लेता है। लेकिन ये हाई हेलो वालों को जवाब नहीं देते हैं और देना भी नहीं चाहिए। उसमें से मज़हर साहब भी एक हैं। तो मज़हर साहब जो कि झंग वाले हैं, मज़हर अब्बास साहब, वो मुझे बीसियों बार कह चुके हैं कि उन उन्हों का नंबर दे दो जनाब, सानू भी असां भी गल कर लवीए। तो चलिए आगे चलते हैं। बात हो रही थी झंग के इस दीवाने की। नो डाउट तिहत्तर साल हो चुके हैं इन्हें अपना वतन छोड़े हुए, लेकिन तिहत्तर साल के बाद भी इन्हें आ, अपना वतन याद आता है, अपनी मिट्टी याद आती है। और अभी भी ये मुझे गाहे बगाहे जब फ़ोन करते हैं तो ये अपनी कुछ ना कुछ एक ऐसी बात कह बैठते हैं जो वीडियोस में नहीं होती हैं। और अभी इनके साथ जब लास्ट टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई थी तो इन्होंने एक और फरमाइश की थी, और वो फरमाइश मैंने खानेवाल के मेरे बड़े ही अजीज़ हैं आ, हमारे ज़हीर भाई, उनसे मैंने शेयर की। और ये ज़हीर भाई को पता है, मुझे पता है और हमारे सरदारी लाल सहगल को पता है, मैं वो पब्लिकली नहीं बता रहा हूँ। तो ये जो फरमाइश थी, सहगल साहब चाहते हैं कि किसी तरह वो फरमाइश पूरी हो जाए, इस जन्म में तो पूरी हो जाए, लेकिन शायद खुदा को मंजूर नहीं है, भगवान को मंजूर नहीं है।
या झंग वालों को मंजूर नहीं है, ये कह लीजिए। तो सहगल साहब को मेरा इस वीडियो में जवाब मिल गया होगा। जिस बात का इन्होंने ज़िक्र किया था वो नहीं हो सकती सहगल साहब, जो आप चाहते थे। और दूसरा ये कि जो लोग मुझसे बार बार रिक्वेस्ट करते हैं या मुझे बार बार फ़ोन करके या व्हाट्सअप करके ये कहते हैं कि सहगल साहब का नंबर दे दो, तो भाई आप लोग अगर सरदारी लाल सहगल साहब से बात करना चाहते हैं तो आप खुद उनके वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं। ये झंग का दीवाना, ये जुनूनी आदमी आप लोगों को जवाब देगा। और ये बात पुख्ता हो कि इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि बीसवीं कमेंट है जो मैं आपको अभी दिखा सकता हूँ, स्क्रीनशॉट्स, कि हाँ इन्होंने किस किस को जवाब दिया है और किस किस को किस तरह से जवाब दे रहे हैं। तो ये तो आप मान लें कि सरदारी लाल सहगल साहब वाकई दीवाने हैं, तभी तो उनका चर्चा झंग की गलियों में है। वो लक्की का लक्की होटल और वो लकड़ी वाला घर, जिसको वो नहीं, कम से कम इस जन्म में तो नहीं भूल पाएंगे। तो और जितने भी लोग झंग वाले हैं, झंग के इस दीवाने के फ़ैन हैं या झंग के इस दीवाने से बात करना चाहते हैं, वो प्लीज़ मुझे ना करके उनके इस वीडियो पे कर लें, और तो ज़्यादा बेहतर होगा और वो इनसे राब्ता कर पाएंगे। बस ये वाला वीडियो आ, किसी ख़ास उससे नहीं था, लेकिन ये जो मेल आई थी, इस मेल से मुझे बस एक ये, ये आइडिया सा आया कि इनको भी और बाकी लोगों को भी ये पता चल जाए कि ये एक रास्ता है जिससे उनसे बातचीत हो सकती है। तो बस जल्द ही इस रास्ते से निकल के वापस से उसी ट्रैक पर आएंगे और बुज़ुर्गों के साथ बैठकर बातचीत करेंगे। फ़िलहाल दीजिए इजाज़त, और पुराने वीडियोज़ जो लोग देख चुके हैं उन्हें नए का इंतज़ार है, और जो लोग नए देखने शुरू हुए हैं उनके लिए भी भंडार भरा हुआ है। आप लोग इत्मीनान से देखिए। शुक्रिया।